Hello everyone, myself Arushri और मैं आपका अपने YouTube channel Get Online Education पर दिल से स्वागत करती हूँ। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे रेड कलर के आइकन पर आके क्लिक कर लीजिए और हमारे चैनल को सिंपली सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही में नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको टाइम से मिलती रहे। आप हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज से भी ज्वाइन हो सकते हो। आपको हमारे फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और साथ ही में ट्विटर के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर आप simply Get Online Education डाल के भी सर्च करके ज्वाइन हो सकते हो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और एक शेयर कर दीजिएगा ताकि आप ही की तरह और भी लोग हमारे चैनल पे ज्वाइन हो सकें और फ्री में क्लासेस ले सकें। इसके लास्ट वीडियो में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, वो था हमारा प्रोनाउन। प्रोनाउन हमारा हमारा चल रहा था जिसमें हम लोगों ने प्रोनाउन की डेफिनेशन पढ़ी थी और हमारा प्रोनाउन कितने प्रकार का होता है, मतलब उसके कितने काइंड्स होते हैं, वो हम लोगों ने जाना था। आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि प्रोनाउन का सेकंड पार्ट मतलब इंट्रोगेटिव सेंटेंस हमारा क्या होता है और उसको हम लोग कैसे पहचानेंगे, मतलब पूरा उसको डिटेल से आज हम लोग पढ़ेंगे। लास्ट वीडियो में हम लोग ने डिस्कस किया था वो था पर्सनल प्रोनाउन। अगर आपने वो नहीं देखा है तो चैनल पर विजिट करके उस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम लोग इंट्रोगेटिव प्रोनाउन जैसे हम लोग ने स्टार्टिंग से हम लोग पढ़ रहे हैं कि हम लोग ने इंट्रोगेटिव Noun भी पढ़ा, सॉरी इंट्रोगेटिव direct indirect में पढ़ा था और साथ ही हम लोग ने sentence में भी इंट्रोगेटिव सेंटेंस पढ़ा है, तो आप भी आप उसको भी एक बार चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। लिखा है जैसे देखते हैं, जो प्रोनाउन प्रश्न पूछने का कार्य करता है, ठीक है। प्रोनाउन तो आपको पता होता है, ऐसे प्रोनाउन क्या होता है, जो वर्ड, एक बार आपको रिवाइज करा देते हैं, जो वर्ड मतलब वह शब्द जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किया जाता है, मतलब word which use in the place of noun, a word which use in the place of noun is called pronoun, ठीक है। तो जो वर्ड हमारा Noun के प्लेस पर हम लोग यूज़ करते हैं, जैसे कोई Noun है, Noun के प्लेस पर हम लोगों ने उसको रिमूव करके प्रोनाउन एक वर्ड लिखा है तो वो हमारा क्या हो जाएगा, प्रोनाउन हो जाएगा। तो वो हमारा, तो ऐसा प्रोनाउन, ठीक है, ऐसा वर्ड जो हमारा क्वेश्चन पूछने के लिए यूज़ होता है उसे हम लोग क्या करेंगे, इंट्रोगेटिव प्रोनाउन बोलते हैं। देखिए एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं इसको हम लोग आज। लिखा है who wrote this book, who wrote this book. तो हु हमारा क्या है, ये हमारा है इंट्रोगेटिव प्रोनाउन। हु हमारा क्या है, इंट्रोगेटिव प्रोनाउन। नेक्स्ट हमारा है sentence, Which of you, which of you has done it, which of you has done it. तो विच, इसमें से हमारा विच क्या है, विच है हमारा interrogative pronoun. विच हमारा क्या है, interrogative pronoun. I hope आपको interrogative pronoun समझने में कोई परेशानी नहीं हुई होगी। और अगर आपने इंट्रोगेटिव sentence नहीं पहचानने में दिक्कत होती है, कोई प्रॉब्लम होती है, तो आप हमारी sentence वाली प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक कर लीजिएगा। उसमें हमने आपको पूरे sentence को बताया है कि कौन सा sentence होता है, किस तरह से होता है और सब चीज़ को बताया गया है उसमें आपको डीपली। अब देखते हैं हम लोग इसके एक्सरसाइज थोड़ा सॉल्व करते हैं और इस एक्सरसाइज सॉल्व करने के बाद आपका आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। लिखा है is this book, is this book, whose is this book. यहाँ पे हुज लगा सकते हैं, what is this book. इसमें हम आपको बस क्वेश्चन मतलब sentence आपको देना, आपको खुद सॉल्व करना है क्योंकि आपको भी प्रैक्टिस करनी बहुत ज़रूरी है। सेकंड है is your pen Mohan, this is your pen Mohan. Mohan से क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मोहन क्या ये तुम्हारा पेन है, it is your pen Mohan. तो पेन हमारा क्या है, एक नॉन लिविंग थिंग है, ठीक। तो नॉन लिविंग थिंग के लिए हम लोग इट का यूज़ करते हैं। ओके, तो इट इज़ योर पेन। फिर नेक्स्ट हमारा sentence है of you has called me, of you has called me. Okay, तो आपको ये थर्ड फोर्थ फिफ्थ क्वेश्चन तक मतलब जितने भी sentence हैं वो सब आपको अपने आप सॉल्व करने। अगर कहीं कंफ्यूजन होती है तो ज़रूर मुझे कमेंट में बता दीजिएगा कि मुझे यहाँ पे समझ में नहीं आया, तो मैं आपको इसका एक सेपरेटली वीडियो बना के प्रोवाइड कर दूँगी। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके notifications bell को ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको टाइम से मिल जाए। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching this video.